CONGRESS पार्टी छोड़ने के बाद अशोक तंवर जो हैं निर्दलीय प्रत्याशियों के चुनाव प्रचार में जुट गए हैं। जी हाँ, गुरूग्राम से खबर है कि अशोक तंवर ने निर्दलीय प्रत्याशी के लिए चुनाव प्रचार किया है। इस दौरान उन्होंने बिना नाम लिए अजय यादव पर जमकर निशाना भी साधा है। इस दौरान उन्होंने राहुल गांधी के विदेश जाने के सवाल पर कहा कि बीते कई सालों से कांग्रेस पार्टी सबसे बुरे दौर से गुजर रही है। इस दौरान उन्होंने कहा कि अब मैं आजाद हूं और अपने विरोधियों को दिखाऊंगा कि अशोक तंवर क्या है। तो अशोक तंवर पार्टी छोड़ने के बाद अब निर्दलीय प्रत्याशी के चुनाव प्रचार करने में जुट गए हैं। साथ ही साथ जिस तरह से उन्होंने कांग्रेस पार्टी पर निशाना साधते हुए कहा है कि अब मैं आजाद हो गया हूं और अब मैं बताऊंगा अपने विरोधियों को, तो यहां विरोधी से उनका मतलब क्या है इसका अंदाजा आप लगा सकते हैं। जिस तरह से कांग्रेस में गुटबाजी देखने को मिल रही थी और लगातार अशोक तंवर का जो खेमा था वो अलग से बटा हुआ नजर आ रहा था। एक वायरल हुआ था ऑडियो मैसेज अशोक तंवर का और उसके बाद जो अशोक तंवर के समर्थक हैं वो इकट्ठा हुए थे, उन्होंने नारेबाजी भी की थी और लगातार अशोक तंवर से कहा की तरफ से कहा जा रहा था कि कांग्रेस में जो गुटबाजी है वो कांग्रेस को ले डूबेगी और कांग्रेस को बचाने की कोशिश वो कर रहे हैं। और आखिरकार अशोक तंवर ने पार्टी छोड़ दी। पार्टी छोड़ने के बाद अब जो ये तेवर नजर आ रहे हैं कि अब निर्दलीय प्रत्याशियों के चुनाव प्रचार के लिए अशोक तंवर जो है वो मैदान में उतरे हैं और कह रहे हैं कि अब मैं दिखाऊंगा कि अशोक तंवर क्या है। तो सीधे तौर पर कहीं ना कहीं कांग्रेस पर निशाना है। नाम तो उन्होंने नहीं लिया, लेकिन जिस तरह से विरोधियों की बात की है तो यहां कांग्रेस के अंदर ही उनके विरोधी मौजूद थे और प्रदेश अध्यक्ष का पद जब उनसे लिया गया था, जब पद छोड़ा था उन्होंने, उसके बाद से ही ये गुटबाजी चल रही थी। कई धड़ों में बटी हुई कांग्रेस जो है वो haryana में नजर आ रही थी। लगातार मीटिंग्स हो रही थी। जिस तरह से जब नाम उम्मीदवारों के नाम का ऐलान करना था उस वक्त जिस तरह से तीन से चार दिनों तक मीटिंग चली है स्क्रीनिंग कमेटी की, क्योंकि यह माना जा रहा था कि कांग्रेस धड़ों में बटी हुई है तो उसे उम्मीदवारों के नाम को लेकर प्रॉब्लम हो रही है।